ओके, तो मुझे पता है कि आप लोग सब मुझसे नाराज हो गए कि आखिरकार मैं इतने दिनों से कहाँ गायब था। थोड़े बहुत पर्सनल रीजंस थे और थोड़े बहुत ये भी रीज़न थे कि मैं एक बहुत ही बेहतरीन टीवी सीरीज देख रहा था जिसका नाम है सूट्स। ये सीरीज मुझे इतनी पसंद आई कि मैं इसे बैक टू बैक देखता गया, बाकी सारी अपकमिंग लेटेस्ट मूवीज और सीरीज को छोड़ते हुए। इतना ही नहीं, आप शौक और हैरान हो जाएंगे जब मैं आपको ये कहूँगा कि ये टीवी सीरीज मैं ऑलरेडी एक बार देख चुका हूँ और इसे मैं रिपीट करके वापस से देख रहा हूँ, इसीलिए क्योंकि ये उतनी ही अच्छी लग रही है मुझे जितना मुझे फर्स्ट टाइम देखते वक्त लगी थी। सीरीज एक लॉ फर्म के बारे में है और वहां पर काम कर रहे चुनिंदा लॉ प्रोफेशनल्स के बारे में है और उस लॉ फर्म में चल रहे अप्स एंड डाउन्स के बारे में है और काफी सारे प्रॉब्लम्स जो बाहर से आते हैं एज वेल एज जो प्रॉब्लम्स ये लॉ फर्म वाले खुद क्रिएट करते हैं उनके बारे में है। इसमें रोमांटिक रिलेशनशिप्स है, कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप्स है, बहुत सारी चीज़ों का एक बहुत ही तगड़ा कॉम्बिनेशन है ये सीरीज। सो, अगर आपने ये सीरीज नहीं देखी है तो डेफिनेटली इसे ज़रूर एक बार देखिए। इसके नौ सीजन है टोटल और मैं दूसरी बार देख रहा हूँ और मैं ऑलरेडी चौथे सीजन पे हूँ, तो जस्ट आप इमेजिन कर सकते हैं कि मुझे कितनी अच्छी लगी है ये सीरीज। वैसे ये सीरीज नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है और आप जानते हैं कि नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एच डी अकाउंट आते हैं आठ सौ रुपये में, वो भी सिर्फ एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप पा सकते हैं नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एच डी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपये में, वो भी पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल वीडियो को देखिए या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमसे तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए।
सब्सक्राइब कीजिए featflix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
मुलान ये एक लाइव एक्शन मूवी है, 1998 में ही बने एनिमेटेड मूवी मुलान पर। मैंने 98 की एनिमेटेड मूवी नहीं देखी है, मगर इस मूवी का ट्रेलर देखने के बाद में मैं काफी एक्साइटेड था इस मूवी को देखने के लिए, स्पेशली जिस सादगी से ये बंदी अपना नाम कहती है I am हुआ मुलान, वो देखते ही बनता है। वो सादगी मतलब इंप्रेस कर देती है आपको। प्लस यार वो दीवार वाला सीन देखा था आपने, जो हिसाब से कूद के ये लोग ऊपर चढ़ते हैं और ऑफ कोर्स वो विच जो you know परिंदा बन जाती है एंड एक्सेट्रा एंड एक्सेट्रा, पता नहीं क्या क्या करती है, कपड़े फेंक के मारती है लोगों को। तो इतनी सारी चीजें ट्रेलर ने दिखाया था। सो ऑफ कोर्स मुझे लगा कि मूवी उससे बहुत ज्यादा हमें देगी, मगर अनफॉर्चुनेटली मैं गलत था। स्टोरी चालू होती है चाइना में, तब जब कोविड के केसेस नहीं थे वहां, जहां पर चाइना के राजा चाइना के लोगों को कहते हैं कि भाई एक बेटा देना पड़ेगा अपने परिवार से आप सबको, क्योंकि नॉर्दर्न इन्वेडर्स आ रहे हैं और हमारे जवानों की जनसंख्या बहुत ही कम है, ताकि हम उनसे लड़ सके तो हमें और जवान चाहिए होंगे ताकि हम उनसे लड़ सके। यहाँ पर आती है हमारी lead actress Liu Yifei as Hua Mulan, जिनके घर में अनफॉर्चुनेटली कोई लड़का नहीं है और ये डिसाइड करती है कि ये लड़का बनकर चाइना के आर्मी में शामिल होंगी और चाइना के एम्परर को डिफेंड करेंगी। अब क्या हुआ मुलान अपना राज छुपाते हुए अपने आप को डिफेंड कर पाती है या नहीं, और भाई अपने एम्परर को भी डिफेंड कर पाती है या नहीं, और कैसे ये नॉर्दर्न इन्वेडर से हवा में उड़ते उड़ते लड़ती हैं, कुछ इसी स्टोरी पर फोकस करती है ये मूवी जिसका नाम है हुआ मुलान। सॉरी मुलान, मतलब इतना अच्छा लगा मैं हुआ मुलान ही कर रहा हूँ।
A warrior.
First things first, movie की सिनेमाटोग्राफी एक नंबर है। थ्रू आउट द मूवी में आपको डार्क और vibrant colours as well as amazing location as well as VFX use करते दिखते हैं। और मेरे ख्याल से यही मूवी का सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट था, क्योंकि इसके अलावा मूवी सारी जगहों पर हमें डिसअपॉइंट करती है। ट्रेलर में हमने जो एक्शन देखा था उससे ज्यादा एक्सपेक्ट मत करना। इनफैक्ट कुछ एक्शन सीक्वेंसेस में तो एक्सपेक्ट करते हैं कि कुछ back to back non stop action होगा। अनफॉर्चुनेटली जितने भी एक्शन सीक्वेंसेस थे सारे पुअर लगे। थ्रू आउट द मूवी में आपको सिर्फ एक ही एक्शन सीन पसंद आएगा, वो ये कि जब भी ये लोग तलवार घुमाते हैं जुक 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 जुक, दैट्स इट. उसके अलावा कोई भी इंप्रेसिव सीन नहीं है मूवी में। और अगर आप मूवी ध्यान से देखेंगे तो जब हुआ मुलान छोटी होती है, बच्ची होती है, वो एक घर के ऊपर से नीचे कूदती हैं। अगर आप उस सीन को बराबर देखेंगे तो उस सीन में आप टोटली नोटिस कर सकेंगे कि वो बंदी एक हाथ से कुछ वायर पकड़ी है जिसे ऑफकोर्स एफएक्स के बाद में निकाल दिया गया है। And I was not expecting this from a movie जिसे डिज्नी ने बनाया। I mean like Disney has been known कि यार ऐसे इफेक्ट्स देता है, ऐसे ऐसे एक्शन सीक्वेंसेस दिखाता है जहां पर आप किसी कमजोरी को या वीएफएक्स को पकड़ नहीं पाते हैं। And this scene was clearly visible. Basically मैं एक ऐसा बंदा हूं जो कि मूवी देखता नहीं है, मैं मूवी को खाता हूं, मैं उसका हर एक सेकंड हर एक मिनट एंजॉय करता हूं। और जब एक इतनी बिग बजट की मूवी आती है तो डेफिनेटली हम उसका हर एक मिनट हर एक मोमेंट एंजॉय करना चाहते हैं। मगर अनफॉर्चुनेटली थ्रू आउट द मूवी में मुलान हमें कई सारी जगहों पर डिसअपॉइंट करती है। मूवी की स्टोरी एक ऐसे चाइना के बारे में है जो कि अपने रूल्स को लेकर काफी सीरियस है एंड थ्रू आउट द मूवी में हम उन रूल्स का मजाक बनते देखते हैं। तो ये मूवी ज्यादा करके ड्रामा पर फोकस करती है और इमोशंस पर फोकस करती है। स्टिल मुझे इस मूवी में इमोशंस की बहुत कमी महसूस हुई। आई I mean mean, किसी को बताया जाता है कि वो अपने कंट्री को लेकर कितना सीरियस है, मगर वो इमोशन निकलते हुए या उस इमोशन को हम मूवी में स्ट्रांगली फील नहीं कर पाते। सो बेसिकली जो भी कैरेक्टर होते हैं इस मूवी में और वो जब दिखाते हैं कि you know what, हम अपने कंट्री को लेकर बहुत सीरियस हैं, तो वो सीरियसनेस दिखाया नहीं गया जहां पर हम उस पर्टिकुलर बंदे से और उसका जो सीरियसनेस है उसके कंट्री को लेकर उससे हम कनेक्ट नहीं हो पाते। सो, वो जितने भी सीन्स होते हैं वो इमोशनलेस लगते हैं हमें, हम कनेक्ट ही नहीं हो पाते उस कैरेक्टर से। मूवी का सबसे बड़ा चैलेंज हुआ होगा कि मुलान को एक ऐसे सेना में डालना जहां पर सब लड़के हैं और कोई लड़की नहीं है और उसे खुद लड़का बनकर जाना है। तो सबसे बड़ा चैलेंज था ऑफकोर्स वॉइस, जो कि कहीं ना कहीं मुझे ठीक ठाक लगा, बट सिर्फ वॉइस चेंज कर देने से और चेहरे में कुछ भी चेंजेस नहीं करने की वजह से थोड़ा बहुत मुझे you know comfortable नहीं लग रहा था कि क्या मतलब कोई बंदी ऐसे बस you know चली जाएगी और लोग उसे पहचान नहीं पाएंगे। आई मीन लाइक हाँ, मैं ज़्यादातर कंफ्यूज होता था जब भी मैं किसी चाइनीज़ बंदे को देखता था तो मुझे कंफ्यूजन होता था, अरे यार ये और ये दोनों सेम ही लग रहे हैं। बट यहाँ पर तो चाइनीज़ के लोगों ने खुद बता दिया, you know what, आप लोगों में कंफ्यूज होते हो, हम तो ये नहीं बता पाते कि आदमी कौन है और औरत कौन है। तो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पर थोड़ा इंप्रूवमेंट करना चाहिए था, थोड़ा कुछ और एडिशनल फैक्टर डालना चाहिए था जहाँ पर हम हमको ये कन्विंस किया जा सके कि you know what, ये एक लड़का ही है और किसी भी एंगल से लड़की नहीं लग रही। मूवी का सबसे ऑकवर्ड सीन मुझे लगा जब डॉनी येन बेसिकली मुलान को ये कहते कि you know what, मैं अपने लड़की का हाथ जो है ना आपके हाथ में दूंगा। I have no idea कि क्यों ये सीन मूवी में डाला गया, बट दिस वाज एम्बैरेसिंग। अगर मैं भी अगर ऐसा होता और मुझे you know कोई uh, लड़का इम्प्रेस करता और मुझे पता चलता कि you know what, मैंने अपनी बेटी की uh, शादी जो है उससे करने की तय की है और बाद में मालूम पड़ा कि बॉस वो तो लड़का नहीं है, वो तो लड़की है, that will be an embarrassing moment for me. इस सीन को निकाला जा सकता था, कोई ज़रूरत नहीं थी इस सीन की इस मूवी में, but I have no idea क्यों डाला गया, but this was the embarrassing you know scene in the entire movie. Movie की स्टोरी कहीं ना कहीं कमजोर थी, बट मूवी का एक्शन और मूवी का विलन मूवी को रियली ऊपर उठा सकता था, मगर अनफॉर्चुनेटली मूवी विलन के ऊपर कम फोकस करती है, वह मुलान और उनके फैमिली के ऊपर और उनके कंट्री के ऊपर ज़्यादा फोकस करती है। हाँ, ये सही था कि कंट्री के ऊपर, फैमिली वैल्यूज़ के ऊपर ने मूवी ने फोकस किया था, बट कम करना चाहिए था। जितना टाइम इन्होंने फैमिली और वह मुलान के फैमिली और उनका कनेक्शन उनके एम्परर को लेकर दिखाया है, उसकी जगह पर अगर विलन को और स्ट्रॉन्ग दिखाया जाता, कुछ ऐसे सीरियस एक्शन सीन्स दिखाए जाते जहां पर हमें लगता कि नो what, ये विलन ने तो मुलान को ले ही लिया था, तो शायद हमारा मूवी में और इंटरेस्ट आता। बट ट्रस्ट मी, मूवी के एंड में जहां पर आप इंटेंस एक्शन एक्सपेक्ट करते हैं, उस एक्शन सीक्वेंस में भी आई मीन लाइक इतना गैप डाला गया है। आई मीन लाइक कोई विलन क्यों वेट करेगा आपको मारने के लिए? आप आओगे और आपको तुरंत मार देगा, बिकॉज उसका मेन मकसद है कि एम्परर को मारना। और आप आओगे, वो आपको देखेगा, अचानक से गायब हो जाएगा और 10-15 सेकंड के बाद में you know what आपको मौका देगा, नहीं आप जाओ छुड़ा लो, और उसके बाद में आप पे अटैक करेगा। क्यों? सो, कहीं ना कहीं एक्शन थोड़ा बहुत स्लो भी था। ट्रस्ट मी, जितना एक्शन आपने ट्रेलर में देखा ना, उतना ही एक्शन देखने को मिलेगा, एंड उससे ज़्यादा कुछ खास नहीं है मूवी में। और सीरियसली कहूँ, मूवी जब खत्म भी हो जाती है ना, तो मूवी खत्म होने के 15 मिनट तक ड्रामा है। I was literally praying कि बॉस मूवी खत्म हो जाती अब लिटरली पका रहा है मुझे। सो, इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए अनफॉर्चुनेटली मुझे इस मूवी को रेट करना पड़ेगा अब 5.5 आउट ऑफ 10। मगर आप कहीं मत जाइए, अब वक्त आ गया है नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एचडी अकाउंट के 4 विनर्स अनाउंस करने का, as promise. So without any further ado, let's get started.
So so, हम आ गए हमारे इस स्क्रीन पर जहां पर हम कमेंट्स को सिलेक्ट करेंगे। सबसे पहले मैं कंफर्म कर दूं कि ये वही वीडियो लिंक है जिस पे मैंने गिव अवे अनाउंस किया था।
दोस्तों इस रिव्यू को
ये वो वीडियो है। सो, इस वीडियो का लिंक हम जाएंगे और यहाँ पर कमेंट पिकर पर पेस्ट करेंगे, डुप्लीकेट यूज़र फिल्टर कर देंगे और देखेंगे कि कितने कमेंट्स हैं। सो टोटल सत्तर कमेंट्स हैं। सो, ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, बिना किसी बकवास के, चलिए फर्स्ट विनर को चूज़ करते हैं। सो स्टार्ट। सो कौन है, कौन है, कौन है, कौन है पहला winner? Okay, hi sir, nice review, I was the first one to see your video. Okay, so unfortunately इन्होंने आंसर नहीं दिया है, so he can not be the winner. So let's go to the second one. Start. Okay, so पहले विनर है निखिल एखे। आई थिंक निखिल एखे पहले भी जीत चुके हैं। एनीवेज इनका आंसर करेक्ट है। हमारे तीन चैनल का नाम है featflix, फीट ट्रेलर्स और feat music. So Nikhil, congratulations, you are our first winner. So let's go to the second winner. Start. So second winner कौन है हमारा, देखते हैं हम। सेकेंड विनर है चिरंजीव व्यास। आई थिंक चिरंजीव को भी मैं जानता हूँ, he has already taken Netflix from us. So congratulations Chiranjeev, आपका आंसर बिल्कुल सही है। So let's go to the third winner. So who is the third winner? Winner, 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 hurry up, and it's Akash Kumar, and the answer is correct. So congratulations Akash, and let's go and pick our final winner. Pick another winner, start. So कौन है हमारे final winner? Let's see. It's Devjeet Mishra. Devjeet Mishra, congratulations, you are last and final fourth winner. आप चारों को मिला है नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एच डी अकाउंट बिल्कुल फ्री, वो भी पूरे एक महीने यानी कि तीस दिन के लिए।
सो विनर्स को कॉन्ग्रेचुलेशंस। चारों विनर्स को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो के पब्लिश होते से ही 48 आवर्स यानी कि दो दिन के अंदर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे ईमेल आईडी पर हमसे तुरंत कांटेक्ट करें और उसी ईमेल आईडी से कांटेक्ट करना जिस आईडी से आपने हमारे वीडियो पर कमेंट किया था। और उन लोगों के लिए जो कि विनर नहीं है, आप उदास मत होइए, क्योंकि अब से मैं चार गिव अवेज एक साथ देने की बजाय अपने ऑलमोस्ट हर एक वीडियो पर नेटफ्लिक्स अल्ट्रा एचडी अकाउंट का एक गिव अवे करूंगा और उसका रिजल्ट भी अगले वीडियो में दे दूंगा। तो आपको अब 30 दिन रुकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों ये था हमारा रिव्यू मूवी mulan का। अगर आपको हमारा ये movie reviews पसंद आया, हमारे सीरीज रिव्यूज पसंद आते हैं, Netflix, Hotstar, Amazon, Disney Plus etcetera सबके ऑफर्स पसंद आते हैं, हमारा नेटफ्लिक्स का गिव अवे पसंद आता है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Stay home, stay safe.